दोस्तों, आज मैं जिस सच्ची घटना के बारे में बात करने वाली हूँ, वह कहानी गुजरात के गांधीनगर के स्वामीनारायण गौशाला से शुरू होती है। आज तक अक्सर सुनने को मिला है कि कोई नवजात शिशु सड़क पर या फिर किसी कूड़े के ढेर में मिला है। आज इस घटना की वीडियो में हम एक ऐसे बच्चे के बारे में जानेंगे जिसके माँ बाप ने न सिर्फ उसे पैदा किया बल्कि 10 महीने तक पाल पोस कर रखा और उसके बाद बच्चे को सड़क पर मरने के लिए फेंक दिया। तारीख थी 9 अक्टूबर 2021। रात के तकरीबन नौ बजकर बीस मिनट का समय था। स्वामीनारायण गौशाला में काम करने वाले लोगों को किसी बच्चे के रोने की आवाज आती है। जब वहां काम करने वाले कर्मचारी गौशाला के बाहर आकर देखते हैं तो पता चलता है कि गौशाला के गेट पर लगभग 10 महीने का एक बच्चा सड़क पर अकेला पड़ा हुआ था और वह जोर जोर से रो रहा था। बच्चे की किस्मत अच्छी थी कि वहां आवारा कुत्तों की नजर उस बच्चे पर नहीं पड़ी थी। गौशाला के कर्मचारियों ने उस बच्चे को सड़क से उठाया और आसपास ढूंढने लगे कि शायद कोई मिल जाए जिसका यह बच्चा हो, लेकिन दूर दूर तक उन्हें इस तरह का कोई भी शख्स दिखाई नहीं देता है। दोस्तों, क्या था यह पूरा मामला? वह बच्चा किसका था? किसने अपने बच्चे को 10 महीने तक पाल पोस कर रखा और उसके बाद सड़क पर मरने के लिए छोड़ दिया? इस कहानी की पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो में आखिर तक बने रहिए। इससे पहले कि हम केस की डिटेल्स पर चलें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर प्रेस कर लें और दोस्तों वीडियो को जरूर से लाइक कर दें ताकि हमें क्राइम और उससे रिलेटेड जानकारी आपको और अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करने का हौसला मिले। दोस्तों, स्वामीनारायण गौशाला के कर्मचारी काफी देर तक उस बच्चे के पेरेंट्स को ढूंढने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब कोई नहीं मिलता है तो वह गांधीनगर पुलिस स्टेशन में कॉल करके घटना के बारे में बताते हैं। पुलिस घटना स्थल पर पहुंचती है, लेकिन पुलिस इतने छोटे बच्चे को देखकर काफी परेशान हो जाती है क्योंकि 10 महीने तक के बच्चे को संभाल पाना बहुत मुश्किल था। फिर पुलिस ने पेठापुर के पार्षद दीप्ति पटेल, जो कि एक काउंसलर भी हैं, उनसे रिक्वेस्ट करती है कि अगर बच्चा उनके यहाँ आज रात भर रह ले तो अच्छा रहेगा और पुलिस उसके माँ बाप को ढूंढने की कोशिश करेगी। दीप्ति पटेल इस बात के लिए राजी हो जाती हैं और बच्चे को अपने साथ अपने घर लेकर आती हैं। दोस्तों, इसी उथल पुथल में रात निकल जाती है। सुबह होने के साथ ही साथ उस बच्चे की फोटो और वीडियो सोशल मीडिया के जरिए पूरे गुजरात में वायरल होने लगती है। दूसरे दिन सुबह पुलिस बच्चे को लेकर हॉस्पिटल जाती है मेडिकल चेकअप के लिए। मेडिकल चेकअप में डॉक्टर ने बताया कि बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है। दोस्तों, उस वक्त गुजरात के होम मिनिस्टर हर्ष सांघवी थे। वह भी उस बच्चे से मिलने के लिए 10 अक्टूबर 2021 को हॉस्पिटल पहुंचते हैं और पुलिस को इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि जल्द से जल्द इस केस पर काम करें और बच्चे के माता पिता को ढूंढने की कोशिश करें, क्योंकि इतने छोटे बच्चे को संभाल पाना बहुत ही मुश्किल था। गृह मंत्री के इस आदेश पर पुलिस पर दबाव और ज्यादा बढ़ गया और इसके बाद गांधीनगर पुलिस ऑफिसर्स ने 45 पुलिस वालों की एक 14 टीम बनाई और सबको इस केस से जुड़े अलग-अलग पहलुओं पर लगाया गया ताकि केस को जल्द से जल्द सुलझाया जा सके। पुलिस की टीम सबसे पहले आसपास के सीसीटीवी फुटेज को खंगालना शुरू करती है। इत्तेफाक से एक फुटेज से सफलता भी मिलती है, जिसमें गौशाला के गेट पर कोई आदमी उस बच्चे को रख कर तेजी से लगभग भागता हुआ वहां से निकल रहा होता है, लेकिन फुटेज में उस आदमी ने अपने चेहरे को रुमाल से ढक रखा है, जिससे शक्ल को पहचान पाना मुश्किल होता है। अब पुलिस ने स्वामीनारायण गौशाला से जुड़ने वाले सारे रास्ते के फुटेज को खंगालने का फैसला करती है। इसी बीच में सोशल मीडिया पर उस बच्चे की फोटो और वीडियो को देखकर कई लोग ये कहने लग गए थे कि अगर बच्चे के माँ-बाप नहीं मिलते हैं तो हम इस बच्चे को अपनाने के लिए या गोद लेने के लिए तैयार हैं। लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं दोस्तों कि किसी भी बच्चे को अपनाना या गोद लेना उसके लिए कानूनी प्रक्रियाएं हैं। बहरहाल तकरीबन 150 सीसीटीवी कैमरे को स्वामीनारायण गौशाला के आने जाने वाले रास्ते को खंगालने के बाद पुलिस के हाथ सफलता मिलती है। एक सेंट्रो कार जिसमें वह बच्चा और एक आदमी बैठे हैं और कार गौशाला की तरफ ही आ रही होती। फिर पुलिस ने उस फुटेज को जूम करके कार का नंबर लिया और उस कार नंबर से कार के मालिक का पता किया गया। पता चला कि कार किसी sachin dixit के नाम से रजिस्टर्ड है और सचिन का एड्रेस अहमदाबाद के सेक्टर 26 का है। पुलिस की एक टीम अहमदाबाद पहुंचती है, लेकिन वहां सचिन के घर पर लॉक लगा था। पड़ोसियों से सचिन के बारे में पूछा गया तो कुछ खास जानकारी नहीं मिल पाई। पुलिस के पास सचिन का मोबाइल नंबर भी था। गांधीनगर पुलिस ने सचिन के मोबाइल नंबर को सर्विलेंस पर डाला और पता चला कि सचिन का मोबाइल इस वक्त राजस्थान के कोटा में है। पुलिस ने सचिन से कांटेक्ट किया और पूछने पर कि एक बच्चा स्वामीनारायण गौशाला के गेट पर मिला है और उस बच्चे को आपने अपनी कार से वहां पर छोड़ा है, ऐसा सीसीटीवी फुटेज में दिखाई दे रहा है, तो क्या वह बच्चा आपका है? सचिन इस बात को बिना किसी झिझक और दबाव के एक्सेप्ट कर लेता है और बताता है कि हाँ, वह बच्चा उसका है और उसी ने गांधीनगर की गौशाला पर अपने बच्चे को छोड़ा था। अब गांधीनगर पुलिस कोटा पुलिस को कॉल करके लाइन अप करती है और सचिन की गाड़ी का नंबर बताती है और गाड़ी और सचिन दोनों को रोकने के लिए कहा जाता है। गांधीनगर पुलिस की एक टीम कोटा रवाना होती है और सचिन को लेकर गांधीनगर वापस आते हैं। दोस्तों, जब गांधीनगर पुलिस कोटा पहुंचती है तो वहां पर सचिन अपनी सेंट्रो कार से अपने माँ बाप और अपनी पत्नी अनुराधा और अपने तीन साल के बेटे के साथ दशहरा मनाने के लिए गांव जा रहा था।
गांधीनगर पुलिस स्टेशन आने के बाद पुलिस सचिन और उसकी पत्नी अनुराधा से पूछताछ करती है। जब पुलिस अनुराधा से पूछती है कि आप अपने एक बेटे जो कि तीन साल का है उसको अपने साथ ले जा रहे थे और अपने दस महीने के बच्चे को गौशाला के गेट पर क्यों छोड़ा, इस पर अनुराधा हैरानी से जवाब देती है कि हमारा तो एक ही बेटा है और वह तीन साल का है और इस वक्त हमारे साथ है। फिर पुलिस ने जब सचिन से पूछा तो सचिन ने कहा कि जिस बच्चे की आप बात कर रहे हैं वह बच्चा मेरा ही है, उसका नाम Shivansh है और वह दिसंबर 2020 में पैदा हुआ है। उसकी उम्र इस वक्त दस महीने है। अब पुलिस चकरा जाती है कि पत्नी कह रही है कि उसका बच्चा नहीं है और पति कह रहा है कि वह उसी का बच्चा है। पुलिस ने सचिन से अकेले में पूछताछ करने का फैसला किया और अभी पूछताछ जारी ही है। इसके दौरान सचिन पुलिस को कुछ बताता है और अचानक गांधीनगर पुलिस वडोदरा पुलिस को फोन करके एक सोसाइटी का एड्रेस देती है और कहती है कि इस एड्रेस पर जाइए और एड्रेस के फ्लैट के अंदर किचन में एक बैग रखा है, उसको खोल कर देखिए। वडोदरा पुलिस गांधीनगर पुलिस के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए उस एड्रेस पर पहुंचती है। घर पर ताला लगा था, लॉक को तोड़कर पुलिस सीधा अंदर किचन में पहुंचती है और वहां पर सचमुच में एक काफी बड़ा ट्रेवल बैग रखा हुआ था। पुलिस जब बैग खोलती है तो उस बैग में एक लड़की की लाश मिलती है। लड़की की उम्र कम से कम 25 से 30 साल रही होगी। वडोदरा पुलिस यह जानकारी गांधीनगर पुलिस को देती है। वहां पर सचिन से अभी भी पूछताछ चल रही थी। दोस्तों, दरअसल वडोदरा की उस सोसाइटी का एड्रेस पुलिस को सचिन ने ही दिया था और वहां पर बैग में एक महिला की लाश है, यह बात भी सचिन ने ही बताई थी। दोस्तों, यह कहानी सड़क पर मिले Shivansh से शुरू हुई और अब एक लाश तक जा पहुंची थी। इसके बाद sachin dixit अपना पूरा बयान देता है और उसकी बताई हुई कहानी कुछ इस तरह से होती है। सचिन बताता है कि वह उत्तर प्रदेश के एक गांव का रहने वाला था। सचिन की शादी अनुराधा से 2016 दिसंबर में होती है। यह एक अरेंज मैरिज थी। सचिन और अनुराधा दोनों साथ में बहुत खुश थे। सचिन नौकरी के सिलसिले में गुजरात आता है और अहमदाबाद की एक कंपनी में उसे असिस्टेंट मैनेजर की जॉब मिल जाती है और वहां पर उसकी सैलरी भी ठीक-ठाक होती है। इसके बाद सचिन ने अहमदाबाद सेक्टर 26 में एक फ्लैट रेंट पर लेता है और अपने माता-पिता और अपनी पत्नी अनुराधा को अहमदाबाद में रहने के लिए बुला लेता है। थोड़े वक्त के बाद सचिन और अनुराधा का एक बेटा भी होता है जिसकी उम्र इस वक्त तीन साल है। सब लोग हंसी खुशी रह रहे थे, गृहस्थी अच्छी चल रही थी। 2018 में सचिन एक शोरूम में जाता है। वहां उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम मेहंदी उर्फ हिना होता है। दोनों की दोस्ती होती है, नंबर एक्सचेंज होते हैं और फिर फोन पर लंबी बातें शुरू हो जाती हैं। थोड़ा ही वक्त लगता है सचिन और हिना में प्यार हो जाता है, लेकिन सचिन ने हिना से अपनी फैमिली के बारे में कुछ भी नहीं बताया था, ना ही अपनी शादीशुदा जिंदगी के बारे में कुछ बताया था। इस तरह दोनों हिना और सचिन का रिश्ता चल रहा था। इसी बीच सचिन की कंपनी ने उसका ट्रांसफर उसी कंपनी के दूसरी ब्रांच में कर दिया जो वडोदरा में थी। सचिन ने वडोदरा की ब्रांच में जाकर ज्वाइन किया और वडोदरा की ही एक सोसाइटी में फ्लैट किराए पर ले लेता है और वह हिना को भी वडोदरा अपने साथ ले जाता है। और इस तरह हिना और सचिन दोनों लिव इन रिलेशनशिप में वडोदरा के उस फ्लैट में रहने लग जाते हैं। सचिन की पत्नी और उसका बच्चा और उसके माता पिता अहमदाबाद में रह रहे थे और सचिन वडोदरा में हिना के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह रहा था। Monday to Friday Sachin Hina के साथ वडोदरा में रहता था और फ्राइडे इवनिंग से मंडे मॉर्निंग तक वह अहमदाबाद में अपनी पत्नी, अपने बेटे और अपने माँ बाप के साथ रहता था। हिना के पूछने पर कि वह वीकेंड पर कहाँ जाता है तो उसने कहा कि मेरे चाचा चाची की एक फैमिली है जो अहमदाबाद में रहती है, मुझे उनके पास जाना पड़ता है। अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा तो वह यहाँ आने की बात करेंगे, इसलिए मुझे वहाँ पर जाकर वीकेंड में रहना ही पड़ेगा। हिना को भी उसकी बात ठीक लगी और अपने परिवार को सचिन ने ये कहा कि वह एक रूममेट के साथ वडोदरा में रूम शेयर करके उसके साथ रहता है। सचिन के परिवार वालों ने यह बात सुनकर कभी वडोदरा जाने की जिद नहीं की। इस तरह से सब लोग हंसी खुशी रह रहे थे और सचिन दोनों परिवारों को अच्छी तरह से मैनेज कर रहा था। इसी तरह साथ रहते हुए हिना ने 2020 में एक बेटे को जन्म दिया। हालांकि अभी तक हिना और सचिन ने शादी नहीं की थी। सचिन ने हिना से शादी का वादा किया था, लेकिन वह शादी की बात को टाल रहा था। उन्होंने अपने बच्चे का नाम Shivansh रखा, जिसके बाद हिना सचिन से शादी करने की जिद करने लगी। हालांकि सचिन ने हिना से कहा कि वह कुछ वक्त के बाद इस बारे में अपने माता-पिता से बात करेगा, लेकिन हिना अक्सर इस बात का जिक्र सचिन से करती रहती थी, जिस बात को लेकर दोनों में झगड़ा भी होने लगता था। इसी तरह 8 अक्टूबर 2021 की दोपहर को सचिन ने हिना को बताया कि वह दशहरे के लिए अपने माता-पिता के पास गांव जा रहा है, एक हफ्ते में वह लौटकर आ जाएगा। हिना ने कहा कि त्योहार का वक्त है, मैं अकेले एक छोटे बच्चे के साथ नहीं रह सकती हूँ, तो इसलिए तुम मत जाओ। लेकिन सचिन ने कहा कि मुझे जाना ही है। इस बात को लेकर दोनों की लड़ाई होती है और इसी झगड़े के दौरान हिना ने शादी की बात छेड़ दी। शादी की बात सुनकर सचिन को गुस्सा आ जाता है और वह हिना का गला दबाने लगता है और हिना का गला वह इतनी तेजी से दबाता है कि हिना की मौत हो जाती है। सचिन को पहले तो कुछ समझ में नहीं आता है, लेकिन फिर घर में रखे एक बड़े से ट्रेवल बैग में हिना की डेड बॉडी को रख कर वह बंद कर देता है और उस बैग को किचन में रख देता है। वहां पर सचिन और हिना का बेटा होता है। सचिन अपने बेटे को मारना नहीं चाहता था, इसलिए Shivansh को लेकर नीचे आता है, अपनी सेंट्रो कार निकालता है और बच्चे के साथ उसमें बैठकर गांधीनगर की तरफ निकल जाता है। स्वामी नारायण गौशाला के बारे में सचिन पहले से ही जानता था, क्योंकि वह पहले गांधीनगर में रह चुका था। उस गौशाला में कब कितने लोग होते हैं और कितना सन्नाटा कब होता है, इस बात की पूरी जानकारी सचिन को पहले से ही थी। सचिन को लगा कि कोई न कोई उस गौशाला के पास Shivansh को देख लेगा और उठा लेगा, शायद उसे अपना भी ले। यह सोचकर उसने गौशाला को ही चुना।
और सचिन ने अपनी गाड़ी गौशाला से थोड़ी दूर पार्क की और Shivansh को गोद लेकर गौशाला के गेट तक आया, वहां पर रखकर तेजी से वहां से निकल गया। सचिन को हिना से तो छुटकारा चाहिए ही था, लेकिन अब उसे अपने बच्चे के राज को भी राज ही रखना था, क्योंकि वह अपने बच्चे के बारे में अपने परिवार से बिल्कुल भी बात नहीं कर सकता था। दोस्तों, पुलिस ने सचिन को गिरफ्तार कर लिया और डीएनए करवाया तो Shivansh और सचिन का डीएनए मैच हो गया। सचिन को हिना के कत्ल के जुर्म में जेल हुई है, लेकिन अभी तक लोअर कोर्ट से ही फैसला नहीं आया है। हालांकि सचिन लगातार जेल में ही है। सचिन का पूरा परिवार सकते में था, लेकिन इन सब में सबसे अफसोसनाक बात यह है कि Shivansh की मां अब इस दुनिया में नहीं रही और सचिन को शायद हमेशा के लिए सलाखों के पीछे रहना पड़े। तो मासूम Shivansh किस गलती की सजा भुगत रहा है? क्योंकि 2021 की लास्ट अपडेट यही थी कि Shivansh को एक एनजीओ में रखा गया है। दोस्तों, यह कहानी यहाँ खत्म होती है, लेकिन एक सवाल अभी भी है कि क्या Shivansh को सचिन की पत्नी अनुराधा अपनाएगी? आप इस बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और अगर आपको यह वीडियो और कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। इससे हमारा हौसला बढ़ेगा और हम इसी तरह के कंटेंट आपके लिए लाते रहेंगे। अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर प्रेस कर लें। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई Crime Digest के साथ, तब तक सुरक्षित रहें।